instagram की प्रोफाइल चेंज कैसे करें, how to change instagram profile. आपको क्या करना है, इंस्टाग्राम ऐप को ओपन करना है। इसके बाद आपको नीचे में अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपकी प्रोफाइल आपको दिखाई देगी, अगर आपने पहले से लगा रखी है, अगर नहीं लगाई है तो यहाँ पर आपको एक गोल आदमी का आइकॉन दिखाई देगा। तो अगर आप इंस्टाग्राम पर अपनी प्रोफाइल को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम का एक न्यू अपडेट देखने के लिए मिलेगा। आप अपने इंस्टाग्राम पर अवतार डीपी भी लगा सकते हैं, यानी कि आप जिस तरह से दिखाई देते हैं इसी तरह से आप एक कार्टून, एक अवतार बनाकर अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल पर लगा सकते हैं। लेकिन यहां पर मैं अपना फोटो लगाना चाहता हूं तो आपको यहां पर फोटो पर ही क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे में कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, आपको यहां पर न्यू प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक करना है। अब यहां पर आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। यहां पर आप जो भी फोटो लगाना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी फोटो आपको यहां पर नहीं मिल रही है तो आपको ऊपर में गैलरी का ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हैं। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी गैलरी के जो फोल्डर्स होंगे वो सारे के सारे आ जाएंगे। तो यहां पर भी आप क्लिक करके फोटो को ढूंढ सकते हैं और इंस्टाग्राम पर अपनी डीपी लगा सकते हैं। तो जैसे कि मैं ये वाला फोटो ले लेता हूं, ठीक है। यहां पर फोटो को मैंने सेलेक्ट किया। अब यहां पर आप देख सकते हैं मेरी जो फोटो है आ चुकी है। सॉरी, मेरी फोटो नहीं है, एक कार्टून है, लेकिन यहां पर जो हम डीपी लगा रहे हैं इंस्टाग्राम पर वो यहां पर आ चुकी है। अब आप इसे इस तरह से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, ठीक है। मैं इस तरह से इसे सेट करना चाहता हूं। अब यहां पर मैंने इसे सेट कर लिया है। अब इसके बाद क्या करना है, ऊपर में यहां पर तीर के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से एक पेज आ जाएगा। इस फोटो में अगर आप फिल्टर लगाना चाहते हैं तो फिल्टर भी लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पर फिल्टर दिए गए हैं। जो भी फिल्टर आपको पसंद आता है इस तरह से आप इसे सेलेक्ट कर ले, कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको ऊपर तीर के बटन पर फिर से क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर इस तरह से पेज लोड होगा। उसके बाद हमारी इंस्टाग्राम की जो प्रोफाइल है वो चेंज हो जाएगी। आप देख सकते हैं प्रोफाइल चेंज हो चुकी है। अगर प्रोफाइल चेंज नहीं होती है तो आपको पेज को इस तरह से रिफ्रेश कर लेना है या फिर आपको इंस्टाग्राम को रिसेंट ऐप से क्लियर कर देना है। दोबारा आप ओपन करेंगे तो आप देखेंगे आपके इंस्टाग्राम की जो प्रोफाइल फोटो है, जो डीपी है, वो चेंज हो जाएगी। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो वीडियो को अभी शेयर कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।